अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है Muhammad Asif और आप देख रहे हो ASIF TECH यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके सिस्टम में cmd file जो है वो मिसिंग है तो आप उसको कैसे यूज़ कर सकते हो। तो अक्सर windows 7 में हमें ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो देखिए आप यहाँ पे मैं cmd लिखता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे मुझे cmd की फ़ाइल मिसिंग मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पे देखें आ, कुछ इस तरह का मैसेज आता है। अगर मैं कमांड रन करता हूँ, ठीक है, तो ये विंडोज़ 8 से, तो यहाँ पे अगर मैं इसको cmd यहाँ पे लिखता हूँ तो यहाँ पे भी मुझे यही बताएगा कि जी आपके सिस्टम में ये फ़ाइल मिसिंग है, ठीक है। तो अगर आपके सिस्टम में भी ये फ़ाइल मिसिंग है तो आप इसको किस, आप इस फाइल को किस तरह से फाइंड कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि इस, इस अगर आपके प्रॉब्लम ये आ रही है तो आप किस तरह से इसको सॉल्व कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको अपने माई कंप्यूटर की सी में आना है, उसके बाद आपको विंडोज़ की ऑप्शन में आ जाना है, उसके बाद यहाँ पे आपको सिस्टम 32 बिट की ऑप्शन मिलती है, तो आप इसको ओपन करेंगे। तो यहाँ पे आने के बाद आपको सर्च बार में cmd search करना है, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे भी हमें cmd की कमांड नहीं मिल रही है। तो अगर आपके साथ भी सेम यही इशू है, आपको यहाँ पे भी cmd की कमांड नहीं मिलती, तो फिर आप क्या करेंगे? तो मैं आपको बताता हूँ। अगर तो आपको यहाँ पे cmd की कमांड मिल जाती है तो आप उसको उसका shortcut जो है वो डेस्कटॉप पे ले सकते हो, लेकिन अगर आपको नहीं मिलती है तो आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे cmd के नाम से बहुत सी फाइल्स हैं, लेकिन ये cmd exe files नहीं है। तो आपको बैक पे आना है। बैक पे आने के बाद आपको यहाँ पे लिखना है cmd, ठीक है, फाइंड में। तो आपको cmd लिख के सर्च करना है। तो आप जैसे ही सर्च करते हैं यहाँ पे आपको cmd की जो फाइल है वो मिल जाएगी। तो यहाँ पे ये देख सकते हैं मुझे मिल गया है। तो आपको इसको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करके ओपन करना है और आप इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी जो है आपकी cmd file जो है वो ओपन हो चुकी है, तो आप इसको इजीली यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ और भी मिलती हैं, लेकिन यहाँ पे जो cmd exe file है आपको इसको ओपन करना है और यूज़ करना है, ठीक है। तो जब भी आप इसको ओपन करते हैं आपको रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करके फ़ाइल को ओपन करना है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे फ्रेंड्स वीडियो ख़त्म करते हैं। Video अच्छी लगे तो चैनल को Subscribe करना, Video को लाइक और Share करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।